ओम सिरी गने साय नमा दोस्तो एस्ट्रू समाधान यूट्यूग चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन अगस्त गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैत्तर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज धन अचल संपत्ति इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं। दोस्तो इस समय आप निवेश का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेश कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं। दोस्तो साती सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभवना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी बद आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारातमक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत साहित करेंगी आपको अपने कारशित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का समय आर्थिक द्रश्टिकोंड से आपके लिए बहुती अच्छा समय हैं क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तों साती साथ आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं क कला के छेत्र से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेत्र में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे पढ़नामों की प्राप्ती होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों दुआरा भी आपके कारों को सरहार आ जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तो अब बात कर लेते हैं अज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती दोरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच दोस्तो आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों को भी किसी प्रिकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिती आपके विपरीत हो सकती है तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय है इसलिए आप जम कर पसीना वाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परिशानी हो सकती है इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुभव व्यक्ति से सला लेने की आव स्वस्त का अनुबब कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं सकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पू इंताओं के वरद्दी हो सकती हैं लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याएं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तों बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तों आपके प्रेम जीवन में आज बाहर आएगी आपको जरुत हैं तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाईत हैं तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तों प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनुकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती है तथ अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शांती, सदबाब, रोमांस आदी का आज समावेस होगा। आज आपको भरपूर शयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कारें बहुती आसानी से पूरे होंगे। आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना है। यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दौरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है। आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिसानियां कुछ हद तक कम हो सकती हैं। दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें। दोस्तो अब बात कर लेते हैं, आज आपके लिए विशे शुपाय क्या है। जो भी आपके जीवन में परिशानियां चल रही हैं, समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त मनोकामने भगवान श्रीहरी विश्णुजी हवश्य ही पूर्ण करेंगे। दोस्तो भगवान श्रीहरी विश्णुजी का अशिरवाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश्रीहरी विश्णुज वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।